आज मैं दिल और कलेजी की रेसिपी बनाऊंगी उसके लिए मैं यहाँ पे एक किलो बीफ की दिल और कलेजी उसके रही हूं एक बड़े साइस की प्यास हाफ कप कुकिंग ओयल, फुल टेबल स्पून सुरख मिर्च, फुल टी स्पून नमक, फुल टी स्पून गरम साला, फुल टी स्पून पिश्वी हल्दी, आठ से नो पीस लेसन के आदा अधरक, पान से छे अधर अधरी मिर्च, दो स्मोल साइस के टमाटर इन चीजों के सबसे पहले मैं ग्रैंड कर लोंगी, मिर्चे, लैसल अग्रक, टमाटर, प्यास, और एक प्याली पानी ताकि इजिली ग्रैंड हो सके कड़ा ही लोंगी, उसके अंदर मैं यह दील और कलेजी आड़ करूँगी सबसे पहले, कलेजी आड़ कर देंगे बात मैंने सारे मसाले ग्रैंड कर दोंगी, और सारे यह वले मसाले, अल्सपाइस, हम यह ऐसे तेज आज पर अच्छे से भून लोंगी, आप चाहें तो इस अच्छे से मिक्स कर लिया है, और अब मैं इसके नीचे मीडियम फ्लेम कर दोंगी, और जब तक इसका पानी खुश्क हो जाएगा, यह भी घर जाएगी, फिर हम इसके अंदर कुकिंग और लाइट करके इसे अच्छे से बहून लेंगे, पूरे 15 मिन तोगे मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर बकनी के लिए रखा हुए, इसका बस फोड़ा पानी रहे गए, यह भी तक रिवाद पानी तक खुश्क हो जाएगा, फिर हम इसके अंदर कुकिंग और लाइट कर देंगे, अब मैं इसके थोड़ी सी हाई फ्लेम कर दोंगी, पूरे 5 मिन बात इसका पानी तकरीबन फुश्क हो गया, अब मैं इसके लोग फ्लेम करती है, इसके अंदर मैं कुकिंग और एट कर दोंगी, यह थोड़ी से भी कच्छी है, इसे अच्छी से मिक्स करके इसमें लोग फ्लेम पर पकने के लिए रख दोंगी, तब तक यह भून भी जाएगी और तकरीबन गल भी जाएगी, मिन बात मैं इस नीचे फ्लेम बन कर दोंगी, यह बन के त्यार है, दिल कलेजी की रेसिपी बन के त्यार है, मैं इसके साथ चटनी और कैचप यूज कर रही हूं, आप चाहें तो रायता भी यूज कर सकते हैं, बहुत मज़े की रेसिपी है, आप ट्राय करें, आपको पसंद आएगी, और मेरी वीडियो को लाइक करें, इसे शेयर करें, और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें,